डॉक्टर बाबासाहब आमबेटकर ओपन युनिवर्सिटी डॉक्टर बाबासाहब आमबेटकर ओपन युनिवर्सिटी ना चेतनने स्टूडियो मा विद्यार्थी मित्रों आपनों स्वागत्चे विद्यार्थी मित्रो आजे आपने टीवाई बीए नी एंदर एकम छ अगस्ट कॉम्प विशे चर्चा करीशू एमा आपने आजे खास करीने अगस्ट कॉम्प ना जे सिद्धान्तों छे एनी एंदर चार बाबतों छे प्रत्यक्सवादनों सिद्धान्त, त्रीस तरिये सिद्धान्त, विज्णाननों वर्गी करन अने सामाजिक गतिसास्त्र अन सामाजिक स्थितिसास्त्र आ एकमनी अंदर आज चार मुद्दाव के चार सिद्धान्तों आपने वाद करवाना छे एमा थी आजे पहला भाग वि तो छे अने तमने ख्याल आवेना माटे आ फोटो यहां मुक्वेलो छे आगल वाद करिये तो सौथी पेला वाद करिये ओगस्ट कॉम्ट नी इस वीशन सत्तरसो अठाणुमा जन्मेला ओगस्ट कॉम्ट फ्रांस ना दार्षनिक हता तेमने समासास्त्रना उद्बवव विका आपेला योगदानने कारणे समासास्त्रना पीता तरीके स्थान प्राप्त करिये छे फ्रेंच क्रांतीना लिदे जुनी वर्ग प्रथा बदलावा लागी अने राज्येनी देविय सत्तानों ख्याल दूर थवा लाग्यों हतो ए समाजना तमाम शित्रों मा परिवर्तन समाज मा विकास नो भोग आप्यावी ना समाजिक स्थीर्ता ने टकावानी पन समस्या उभी थाई हती सामाजिक सुधालना आ तबक्कामा ओद्योगी क्रांतीना खराप्र परिणाम दूर करी विकास नो मार्ग मोकलो बने एनी सरुवात थाई चुकी हती ओगस्ट कॉम्ट सामाजिक सुधालना नी साथे साथे सामाजिक व्यवस्था नी जहरणी राखनार विचार रजू करनार नोंध पात्र नोंध पात्र नों फालो समा सस्त्रमा जुवा मड़े छे विद्यर्दी मित्रो अहिया सम् ओगस्ट कॉम्ट से नी बेजिक वाद करेली छे क्या ओगस्ट कॉम्ट यहमनों जन्म शत्तर सो ने अठानों नी अंदर थाएलो अन्ने फ्रांस ना दार्शनिक हता यहमने खासकरीने ए समय दर्मियान समाज नी अंदर जे बदला हो थाया जे सुधारा ओ थाया एने ध्यानमा राखी ने आखेई आसिद्धान तनी अमने वाद करेएती और यहमने यह उपन की दुटुतु कि ए समय जे खासकरीने जे ओद्योगी क्रांती थाई ओद्योगी क्रांती ना कारण समाज नी अंदर जे विकास नी वाद चे विकास नी एक खराब परिणामों ने दूर करी अने समाज नी व्यवस्था सु व्यवस्था टकावी राखवानी वाद हमने आपनने करेली जुवा मड़े छे अगल वाद करिये तो प्रत्यक्स वाद मानव समाज ने यथार्थ रीते समझवानी एक पद्दती छे कॉम्प्र ना पत्यक्स वाद नो एक अर्थ वेग्नानिक एवो पण थाई छे तेमना मते विश्वनु संचालन करता विविद नियमोंने समझवा थीज विश्वनी साची माहिती मेडवी सकाय छे विश्वने यथार्थ पणे समझवा वेग्नानिक पद्धती नो उप्योग जरूरी छे कोई पन गटनाने समझवा तेना वेग्नानिक रिते चकास्वी जोईए मानव समाज विशे ग्नान मेडवा माटे पन वेग्नानिक पद्धती अनिवारिय छे एवो विचार कॉम्टे प्रत्येक्स वाद मां रजू करियो हतों अटले शरू आत्मा प्रत्येक्स वाद नी जरे वाद करे चे तेरे कॉम्ट एउ के छे कि प्रत्येक्स वाद एटले ज विग्णान वाद एटले जो एमने सब्दव आपरो छे कि प्रत्येक्स वाद नो एक अर्थ विग्णानिक अगर वाद करिये तो प्रत्यक्सवादनों अर्थ जोईए तो प्रत्यक्सवाद एटले विग्णान वाद प्रत्यक्सवाद एटले विग्णान एम पन कही सकाएं समग्र विश्व जे कुद्रती नियमों मुझब व्यवस्तित चाले छे ते नियमों ने वेग्नानिक रिते तपास्वा के चकास्वा एकले प्रत्यक्स वाद प्रत्यक्स वाद गटनाना अब्यास माटे गटना साथे संक्णा आयला पड़ी बढ़ो समझवा पर भार मुके छे त्याने कल्पनाओ साथे सबंद न थी समाजने वास्तविक रिते जानी अने समझावी सकाई तेवी गटना एकले प्रत्यक्स वाद मानव समाजने साचा स्वरूप मा समझवा माटे सामाजिक गटनाओनुन निरिक्षण, परिक्षण अने वर्गीकरण करवाना कॉम्ट हिमायती छे कॉम्टे प्रत्यक्स वादने वेग्नानिक पद्धती तरीके ओडखावी तेनी चार प्रक्रियाओ दर्सावी छे एमा निरिक्षण, प्रयोग, तुलना औने एतियासिक पद्धती नो समावेश थाई छे आ प्रक्रिया द्वारा ग्नानेंद्रियो ना प्रत्यक्स अनुबव थकी मानव समाज नू ग्नान मेलवी त्यारे तेने प्रत्यक्स वादी पद्धती नो उपयोग करियो कहवाए औने आ प्रकारे मेलवील ग्नान ने प्रत्यक्स वादी ग्नान कहवाए सब्सक्राइब तो इटला माटे जो कौम्ट आगर जाता यहू किया छे के तमए जेपन गणान मेडवो छो इंदरियो ना माध्यम थे आपड़े बद्धा जानिये छे के सामाजीक विभ्णान नी अंदर आपड़े समाजनों अभ्यास करिये छे तो जो प्राकुरुतिक विभ्णान नी अंदर आपणे समाज नो अब्यास प्रयोक्षाणा नी अंदर करी सकता न थी, इतले आपणे सु करिये चे कि जणानदरीयों द्वारा जी ग्णान मलें छे मानव समाज नू आनो जी अभ्यास करियेचे तो यहँए चार पंधियों से लिग्णा जो शेयन आप विश्ण करो चुम अन्न आ तीज घ्णान मीडवा जो और ऑसिक पर समाज नी यंदर अदर भुद्कानां जिएपन घटना वोड़िं गट्नाओने अत्यानी घट्नाओं साथे साक्णी तुनला करीने अख़ अभ्यास करवामा आवे चेंटे इन्टे परिष्टितीने के समाजने समझवामा आवे चें आविवाद कॉंट हैं करे चें अगर वाद करिये तो मानवताना धर्म स्वरूपे प्रत्यक्सवाद प्रत्यक्सवाद ने वेग्नानिक पद्धती थी रजू करनार कॉम्ट पाछर थी आ वाद ने एटले के प्रत्यक्सवाद ने मानवताना धर्म के समाजना नेतिक एकता साध्वाना साधन तरीके रजू करे छे एपाचण नो M ुद्धेश न मानव समाज ना कल्यान नों छे M ने मन समाशस्त्र नों दे मत्र जणान प्राप्ति नों नथी परंदु मेलवेल जणान थकी समाज मा नेतिक एकता स्थापी ने समाज नों विकास अने कल्यान साधवानों छे मानव जाती ना परस पर प्रेम ना पाया पर सु व्यवस्था स्थापी मानव जाती नुँ कल्याण करवानी हिमायत प्रत्यक्सवाद मा करवामा आवी छे ओद्यगिक क्रांती ने कारणे फ्रांस मां ते समय उद्भवेला मुडिवाद नी सामाजिक समस्याव जेवी के शोशन, अन्याय, इंसा, वगेरेनु निराकरन लाववा माटे एक नैतिक साधन तरीके तेमने प्रत्यक्सवाद नी रजुवाद करी एम ने कौम्टे पोतानों प्रत्यक्सवादी विचारधारामा सामाजिक विकास माटे बवतिक सक्ती, बवधिक सक्ती अने नेतिक सक्ती ना समन सयोजन ना मार्गो सुचविया छे मनुष्यना परिश्रम्ती संपत्ती स्वरूपे बवतिक सक्ती प्रगट थाय छे बवधिक सक्ती चिंतन अने प्रत्यक्सवादी पद्धती ना कारणे प्राक्त थता जणान माती प्रग्टे छे समाज मा आ बे सक्तियों उप्रांद लोको मा पारस्परिक प्रेम, स्ने, उदार्ता, सहकार, प्रोपकार, जेवी नेतिक भावनाओ पण जरूरी छे नेतिक सक्ती स्ने अने प्रोपकार नी भावना माती प्रक्टे छे सामाजिक कल्याण माटे आ नेतिक सक्ती अनिवारिय छे एटले के ओगर्ष्ट कॉम्ट जे सरुवात्मा प्रत्यक्सवादनी अन्दर वात करे छे एमा आगड जता अले के पाछर थी एवो एवो किया छे के आज जे प्रत्यक्सवाद छे ए मानव ताना धर्मस्वरूपे प्रत्यक्सवाद ने चल्ले पाछर ती रजू करे छे एना माटे एवो आगड जता एक एक खासकरी ने बेए प्रकार नी शक्तियों निवाद करे छे के एवो किया छे के बहुदिक सक्ती चे तो के बहुदिक सक्ती के रिते जन्में तो के मनुष्य नी अंदर जी चिन्तन सक्ती चे एमां ती बहुदिक सक्ती भी ठाये चे अने बीजी वस्तो ये के छे के खासकरी ने पा सक्ति पाचर थी समाज नी अंदर नहीतिक तानो उदभव तसे एवू कौम्ट केवा मांगे छे लेकि आने शाथे शाथे यह उपन केछे कौम्ट, खास करीने लोको नी अंदर समाज व्योस्ता नी अंदर पारस्परिक प्रेम, अने आना द्वारा आज नहीतिक भावना पण उभी तसे कह जुए तो न्याय अने अहिंसाना नेतिक गुणों ना पाया पर रचायली नवी सामाजिक निती नी मदती प्रत्यक्सवादी समाजेनी पुरोरमुरियेत के पुरों刃 समासास्त्रियों करवानू छे मुडिपती वर्ग स्रम जीवी वर्गनू शोषण ना करे ते माटे तेमने तेमनी नेतिक फरोजो सिखवानू कार्य समासास्त्रियों करवानी हिमायत कॉम्टे करी छे कॉम्टे प्रत्यक्स्वादनू स्वरोप सामाजिक गटनाओना अभ्यास करी ने इग्नान प्राप्त करवानी एक व्यग्नानिक पद्धती तरीकेनू हतु परन्तु पाचरदी प्रत्यक्स्वादनी विचारणाने कॉम्टे मानवतावादी नीती घरता परिबर तरीके गणी तेनो उप्योग सामाजिक कल्याणना साधन तरीके करवानू उपकरम राख्यों तेथी एक व्यग्नानिक विचारा तरीके प्रत्यक्सवादी विचारणानू महत्व गटी गईू ने सामाजिक विग्नान तरीके कॉम्ट ने सरुवाद्मा मडेली प्रतिष्ठाने धक्को लाग्यों अटले के अईया समझ वाजे वी वस्तू छे के कॉम्टे सरुवाद्मा ये प्रत्यक्सवाद नी अंदर वाद करी थी के प्रत्यक्सवाद एटले विच्णान वाद विच्णानिक पद्धतियों द्वारा जी समाजनों अभ्यास करो जो येन जी इग्नान मले चे समाजनी अधर प्रत्यक्सवाद तरीके ओढ़्फावें तो कॉम्टे पाचर ती जिया प्रत्यक्सवाद ने चे इमानोता धर्मना स्वरू पे रजु करें अने ये उग कि दु के समाजनी तमिधी एक सब्दों वापन चे कौम्टे येउँ सब्दों कि दु चे के सरु आतनी अन् विनान प्राप्त करवानी एक व्यग्नानीक पदती तरीके यह करी। इतले के मानव कलियान ना माटे के मानव ता वादी नितिना घडतार माटे यामने रजू करियों। इतले हम्नी स कम्टनू शरुआत्मा प्रत्यक्सवाध प्रत्येक्स वाद ना लक्षण निवाद करिये तो मुड़बुत रिते चार लक्षण आपने जुवा मड़े छे यहमा सवती प्यलू लक्षण छे प्रत्येक्स वाद एक वेजनानिक पद्धती तरी के कौम्ट नो प्रत्येक्स वाद वेजनानिक पद्धती के विजनान वाद तरी के ओलखाय छे शमाज के मानव सबंदोनू अनुभव सिद्ध ग्नान मेळववा वेजनानिक पद्धती नी अनिवार्यता कौम्टे स्विकारी छे जनानेंद्रियो द्वारा प्रत्यक्स अनुभव माथी गटना विसे माहिती मेळवी मेळवेल माहिती ने तरक नी कसोटीये चड़ावी ने तेमा थी अकिगत अलग तारवी अकिगतों ने तरक संगत अने क्रमबद स्वरूपे गोठुवी तथा ए अकिगतों वच्चे न सबंद समझावी सकाई ते रिते विधानना स्वरूपुमा रजु करवी आ प्रक्रियाने वेग्नानिक पद्धती तरीके उलखवामा आवे छे आमा निरिक्षन पद्धती प्रयोग पद्धती तुल्नात्मक पद्धती अने एतिहासिक पद्धती मुख्यत्वे चार प्राणी समाज तथा एकज समाज ना जुदा जुदा वर्गो वच्चे नीम तुल्ना करीने थतो अभ्यास एटले तुल्नात्मक पद्धती ज्यारे एतियासिक पद्धती थी मानव समाज मा थै रहेला परिवर्तन पाचड काम करता नियमों जानी सकाए छे प्रत्यक्स वाद एक विजणान वाद तरीके पण ओडखवा मा आवे छे अन्ने जे खास करीने एक बहुत सारू उधारन आपिलू छे एक उधारन नी वाद पछी करी पेला एक वाद करी यह वस्तों समझीले बहुत जरूरी छे कि वेजणान इक पद्धती सामाजिक विजणान नी अंदर आपने ज़े वेजणान पद्धती कही है छे मरा आब ड़तों एनी द्वारा जे गनान मेढ़वाहे छे इजनान नित्रा है संसोधन करता जो मां था आए चका सियंची का सत्य चत्य नी हरोड पर तपास्या बाद आपड़े यहने स्विकारिये छिए आखी विग्नानिक पद्धति नी अंदर आखी आ प्रोसेस माथी यह सत्यने बाहर निकरूँ पड़तु होए छे पजी आगड़ देता कौम्ट यह हुगे छे कि आ पद्धतियों नी अंदर जेम आपड़े आगड़ बात करियें कि कौम् टुल्णात्मक पद्धति आखासकरी ने यही मानव समाज होए के प्राणिक पद्धतरी माटराइब डाहर नुडता पलाओक । परिवर्तन परिवर्तन माटे काम करता कया परिवड़ो छे मानव समाजनी अंदर जे परिवर्तन आपने जुआ परिवर्तन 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 पर करे छे के प्रत्यक्स वाद विग्नान आधारित छे समाज के समाज नी रचना इस्वर नी इच्छा के कोई अकड नियमों थी चालती नथी समाज एक अनुबोसिद जानी समझी सकाई एवी गटना छे सामाजिक सबंदो वास्त्रविक अने निरिक्षण करी सकाई एवी हकी ग तो होई समाज के सामाजिक गटनाने समझवा माटे तरक हीन मानसिक कल्पनाओ के दार्मिक विचारों उपियोगी थता न थी आम अहीं कौम्ट परापुर्वती चाली आवती आदर्स्वादी अने दार्षनिक विचारधारानों विरोध करी प्रत्यक्स्वाद मा दार्षन आदर्स्वादी अने दार्मिक विचारों थी वेगढा रही समाजनों अभ्यास करवानूं कहे छे विद्यार्थी मित्रो आ वीजा लक्षणानू एनू टाइटलाज यह हूँ छे के धार्मिक अने काल्पनिक विचारो थी और अटले के दूर रहे हूँ अटले के प्रत्यक्स वादनी अंदर धार्मिक अने काल्पनिक विचारो छे ए विचारो ने कोई जिस थान ना थी के ज अखिगत छे अने ए अखिगत विग्णानिक पद्धती द्वारा मेडवेली होई का तो साबित थहली होई एवी जबाबतों ने कॉम्ट प्रत्यक्स वादनी अंदर लेया छे एटले यहू किया छे के एवी कोई जबाबतों नुँ स्थान ना थी कि जए विग्णान द्वार सिद साबित ना थाई सकतों होई एने प्रत्यक्स वादनी अंदर कोई जी स्थान न थी एटले के धार्मिक अने काल्पनिक विचारो थी दूर रहवानु यहां ओगस्ट कॉम्ट आपनने जणावे छे आ यह लक्सण छे यह पछी वाद करिये तो वास्तविक तथ्यों साथे सबन प्रत्यक्स वादी पद्द दी वास्तविक सामाजीक तथ्यों नूं जणावे जणावे छे वास्तविक तथ्यों विशे जेटलू उप्योगी हो एक्न हुए इटलू जी जिग्नान मेडवानों प्रत्यक्स वाद नो हे Carryा जवीट आवह ही चबन ग्नान जेतलू आपना माट ही उप्योगी हो एक्नु कुं पण के वॉश्ताविक Everything सा थे सबंद के संवाज नी अंदर डी यहुँ छे यहुँ यथार्थ आऊ सब्दा आपड़े वापरी सक्किये वास्तविक जे ग्नान छे एनी साथे एनो सबंद छे प्रत्यक्सवादनी अंदर बीजे कोई आगर जें वातकरियें काल्पनिक अने धार्मिक बाबदोने कोई जी स्थान आणी प्रत्यक्सवादनी अनुभववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववव अगाव वेग्नानिक पद्धती रुपे रजु करवामा आवेल प्रत्यक्स वादने कॉम्टे पाचरती मानवताना धर्म स्वरूप आपी मानव कल्यानना साधन तरीके रजु कर्यों हतों मत्र ग्नानधी नहीं परंदु बीजाओना कल्यान मा मदल्द रुप बने एवी नैतिक भावना विक्षावी ने समाजनों विकास करवामा पत्यक्स वाद उप्योगी बनी रहे एम कॉम्ट सुचवे छे एटलूज नहीं एमने ए माटे सामाजिक कल्यान माटे एक योजना पण गड़ी आपी पाचरती वेजनानिक पद्धती ने बदले धर्म के नैतिक एकता उभी करता साधन तरीके प्रत्यक्स वादनू रूप आपता गणा विद्वानों आ वादनी एटले के प्रत्यक्स वादनी कडक आलोच ना पण करी अने परिणामे वेजनानिक पद्धती तरीके प्रत्यक्स वादनू महत्व गटिव कॉम्ट माटे एम पण कहवायू के प्रत्यक्स वादना जन्म दाता ओतेज ओछा प्रत्यक्स वादी हता विद्यार्थी मित्रो प्रत्यक्स्वाद ने छेल्लू लक्षन छे के ओगस्ट कॉम्ट प्रत्यक्स्वाद ने छेल्ले दार्मिक्स्वरूपे रजु करे छे अगाव प्रत्यक्स्वाद नी अंदर यहू किदू तो के वेग्नानिक पद्धती रूपे जे प्रतेक्स्वाद नी महत्व ओछु आक्यू आपने एवु जोवा मड़े छे के पाचर्दी यहुग गिदू के प्रतेक्सवाद ए मानों कल्यान माटे लेके समाज कल्यान ना एक हेतु माटे यह मनें रजु करी इनके नहीतिक भावना नो विकास थाए समाजनी इंदर नहीत सिद्धान थे विजणानिक सिद्धान था जे और एमनी सहराना था थाय ती एमनों प्रतिष्ठ वदी थी एजिर विद्वानों ये पाचर्दी पाच्छी जारे एमने प्रतेक्सवाद ने दार्मिक स्वरूपे रजू कर्यू नेतिक स्वरूपे रजू कर्यू कि मात्र जणान खातर जणान मिलावा थी Un inv точки कि प्रत्यक्सवादर ना जन्मो captivल्वादी नवठता आ विधान गणा विदवानों आमटे प्रजवलू आपण Sab внеш तुक मां जोई है तो क्याजना एंद लेक्चर मांपने की प्रत्यक्षवाद एटल equations and Great case στα और मेड़ें जोन को्य लेड़ने 15 रजों करें । अगर वात करें तो विद्यार्थी मित्रो आ लेक्चर ना अन्ते थोड़ाक एमसी क्यू जुई है लेके बहु इकल पिया प्रश्णों जुई है समझिये तो पहलो छे समासास्त्र ने खाल जग्याने समासास्त्र ना पिता तरीके ओडखवा मां आवे छे एना त्रोन ओप्शन छे ओगस्ट कॉ विद्याल्स धिमित्रो आः वहभविकल पियो प्रश्णों ना अन्ते तमगर माटे अकिकर लाइक स्वाध्याना प्रास्णों थे प्रत्येक्सवाद इतले सु सम्झाः वो नहीं स्वार्ण हो विधा अधिमीत्रों आ ओगस्टी कौस 14 अन्ने खासकरीने प्रत्येक्स inच वाध विशे तमा जह 9 जानवों होई तो आईयां में केटलिक संधर्व सुची संधर्व बुको लखी छे एमा पहलू छे आपड़ू डॉक्टर बाबासाइब आमबेट करना जे SLM छे लेके बुको छे BAU.edu उपर आपने जे वेबसाइट उपर मुखेली छे अने आपने तिया अवेलेबल छे आमा आने जेके दवे लखे चे अड़ना प्रकासन नी बीजी पुस्तक छे प्रमुक अलेके मुख्यर समा सास्त्रिय विचा रखो जे हिंदी मा छे जे रावत पब्लिकेशन नी छे जे HL2C साहिबे अने PC जैन साहिबे लखेली छे जे हिंदी मा छे अने तीजी बुक छे अंग जुराती हिंदी अने इंगलिज तमने जे पन अनुकूर हो एंट तमे वदार रेफ्रेंस माटे वाची सब्कों छो त्रण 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 नू पुस्तको अवेलेबल छे थैंक यू